नमस्कार मैं डौक्टर जितेन पांडे उत्रखन मुक्तविश्र द्याले से आज के लेक्चर में हम पढ़ेंगे बेसिक कंप्यूटर औरगनाजेशन इन डिजाइन और इसके अंतरगत हम पढ़ेंगे कॉमन बस सिस्टम पिछली लेक्चर में हमने एक बेसिक कम्प्यूटर सिस्टम एजियूम किया था जिसमें हमने 8 प्रोसेसर रिजिस्टर और एक मेमोरी जिसके साइज 4096 x 16 है इसको एजियूम किया था हमने एक्सप्लिस्टी तो नहीं कहा था कि इसमें कंट्रोल यूनिट भी होगा लेकिन हाँ क्योंकि हम बार-बार इंस्ट्रक्शन को एक्जिक्यूट करने के लिए उसे डिकोड करने के लिए कंट्रोल यूनिट का इस्तेमाल कर रहे थे तो इसमें एक कंट्रोल यूनिट भी है तो हमारे बेसिक कंप्यूटर में फिलाल तीन चीज़े हैं Memory Registers, Memory और Control Unit अब चुकि किसी भी normally हमारा जो program है वो memory में लोड रहता है जब भी आप उस program को execute करते हो तो क्योंकि program क्या है sequence of instructions तो यानि at a time एक instruction memory से लोड होके यह instruction register में आता है यहां वो decode होता है फिर उस instruction में जो भी operation होता है उसको execute करने के लिए control signal necessary control signal enable करता है और फिर वो micro operation perform होता है यह तरीका है तो इसी तरीके से address register में आप memory की उस location का address डालेंगे जहां पे operand है program counter में आप क्या करता है program counter program counter holds the address of the next instruction to be executed तो यहां पे आप address वो लोड करते हो जो इस समय कोई जो instruction लोड हो रहा है तो CPU next किस instruction को execute करेगा उसका address यहां होता है तो कहने का ताथ पर यह है कि यह सारे register और memory आपस में data या information को exchange करेंगे तो इसका मतलब इन सारे register से हर register दूसरे register से connect होना चाहिए तभी आपस में communicate कर पाएंगे लेकिन सोचे हर register अगर दूसरे register से directly connected हो तो हर register से कितने combination तार के combination निकलेंगे यह 16 bit का register है तो 16 bit path यहां से निकलेगा इसके लिए 16 bit path निकलेगा इसके लिए 16 bit path निकलेगा इसके लिए इसी तरही किसे इस register में भी subject है 16 bit path 16 bit 16 bit यहां 12 bit यह 12 bit यह 8 bit यह 8 bit इतने combination हर register से दूसरे register में जाएंगे path जाएंगे basically circuit तो यह बहुत complicated हो जाएगा तो इस कारण से हमने इसको simplify करने के लिए 16-bit common bus की परिकल्पना की तो क्या होती है 16-bit common bus यहाँ पर इस diagram में देख रहे हैं यह 16-bit common bus है जिससे की सारे register और memory जुड़ी हुई है तो अब आपको हर register को दूसरे register से जोनने की आवा शकता नहीं यह common highway है इससे सारे register जुड़े हुए है बस फरक यह है कि at a time एक ही register इसमें data इस highway के थूँ दूसरे register को या memory को भेज सकता है इस arrangement को हम 16-bit common bus कहते हैं 16-bit क्यों कह रहे हैं क्योंकि हमारे इस redemption में यह basic computer में हमने एजूम किया है यहाँ पर जो highest size का register है वो है 16-bit का 0-15 तो यानि कि इस information highway से basically maximum 16-bit data ही travel करेगा इसलिए हमने यहाँ पर इस bus की width जो है वो 16-bit रखी है आईए अब हम इस 16-bit common bus के architecture को detail में समझते हैं सबसे पहले हम यहाँ पर दिखेंगी यह